Hello, welcome to Vicky Accademy Mathematics Classes में आपका स्वागत है। और आज हम सीखने जा रहे हैं 72 डिग्री का एंगल कैसे बनाएं। आप सोच रहे होंगे कि मैं प्रोडक्ट से समझाऊंगा, नहीं, मैं कंपास की मदद से समझाऊंगा कि कैसे हम 72 डिग्री का एंगल बनाएं, कैसे 72 डिग्री का एंगल बनाएं। आपने 90 डिग्री का तो सुना होगा, 30 डिग्री, 60 डिग्री ऐसा ही हम आसानी से बना लेते हैं, पर 72 डिग्री का कैसे बनाते हैं, 36 डिग्री का कैसे बनाएं, 18 डिग्री का कैसे बनाएं, यह भी मैं आपको बता देता हूँ। पर मैं यहाँ पे सिर्फ आपको 72 बताऊँगा और 36 और 18 तो आपको खुद बनाना होगा, वो मैं समझा दूंगा कैसे बनाना होता है। तो आइए हम शुरू करते हैं वीडियो को, ज़्यादा देर गवाए ना, आप वीडियो को पूरा देखना, बिना स्किप किए देखना, तभी आपको समझ आएगा कि कैसे बनाते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अब कि कैसे 72 डिग्री का एंगल बनाए कंपास की मदद से। अब हम जान लेते हैं हमें क्या क्या चाहिए इसके लिए। हमारे पास एक इरेजर होना चाहिए, एक पेंसिल होना चाहिए और एक शॉर्पनर होना चाहिए और एक हमारे पास शीट होनी चाहिए जिसके ऊपर हम बनाएंगे, और कंपास होना चाहिए हमारे पास, हमारे पास कंपास होना चाहिए। और अगर आप इजी engineering graphics स्टूडेंट हैं तो आपके पास रोलिंग रूलर होना चाहिए। रोलिंग रूलर की मदद से हम आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पे मैं रोलिंग रूलर का इस्तेमाल करूँगा, लेकिन आप सिंपल स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सिंपल स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल सेम होगा। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले अपनी, जो आप engineering graphics के स्टूडेंट हैं तो आपको क्या करना है कि अपनी मार्जिन बना लेनी है, सीट के चारों तरफ मार्जिन बना लेनी है। अगर आप नॉर्मल स्टूडेंट हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, पर आप engineering graphics हैं तो सबसे पहले आप मार्जिन बना लीजिए। यह engineering graphics का प्लेन geometry का पार्ट है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं 72 डिग्री का एंगल कैसे बनाएं। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सिंपल लाइन ड्रॉ करनी है। एक सिंपल लाइन ड्रॉ करनी है, जित पता जितनी मर्जी लंबी आप ड्रॉ कर सकते हैं। और फिर उसके ऊपर आपको क्या करना है, जितनी लेंथ आपको लेनी है एरो की उतनी ले लीजिए। मैं जैसे कि 8 सेंटीमीटर लेता हूँ तो 1 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। उस लाइन के ऊपर एक जो लाइन ड्रॉ करी है, कोई भी लाइन है वो स्ट्रेट लाइन है, और हम बस खाली उसके ऊपर हमें एक फाइव सेंट सॉरी मैंने 8 सेंटीमीटर की ड्रॉ करी है, तो आप जितने मर्जी की कर सकते हैं, जितना आपको क्वेश्चन में गिवन हो। तो मैं 8 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। अब मुझे क्या करना है, इनकी नेमिंग कर देनी है ए बी। अब मैं क्या करूँगा कि बी के ऊपर, अब मैं बी के ऊपर पॉइंटर के कंपास से सेमी सर्कल बना लूँगा और इस पर 90 डिग्री का एंगल बनाऊँगा। बी पे 90 डिग्री का एंगल बनाऊँगा। तो ये आपको पता है कंपास की मदद से कैसे 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। सबसे पहले हम बी जो सेमी सर्कल है इसकी बी की लेफ्ट राइट साइड वाले पे हम रखेंगे आर्क, वहाँ से कंपास रखेंगे और आर्क लगा देंगे, जो कि हमारे 60 डिग्री बन जाएगा और इधर से 120 डिग्री। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसके इन दोनों के ऊपर रख के आर्क लगा देनी है और दोनों को कट करना है। तो आपको पता ही होगा 90 डिग्री कैसे बनाते हैं, 90 डिग्री एंगल कैसे बनाते हैं। तो आप फटाफट 90 डिग्री एंगल बना लेंगे हम। तो हम फटाफट 90 डिग्री का एंगल बना लेंगे।
फटाफट अब हम 90 डिग्री का एंगल बना लेंगे। तो इससे हमारा 90 डिग्री का एंगल बनने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है। अब हमें ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है। इसके लिए हम सबसे पहले क्या करना है, आधे से ज़्यादा प्रकार को खोलना है ए बी के आधे से ज़्यादा, और ऊपर आर्क लगा देनी है और नीचे आर्क लगा देनी है ए और बी दोनों से, ए और बी दोनों से। इससे हमें दो पॉइंट मिल जाएंगे और उन दोनों पॉइंट को मिला देंगे तो हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बन जाएगा। यह सब लाइट बनेगा, बस खाली ए बी और एक और एक और एरो जो लास्ट में होगी वो हमारी डार्क बनेगी और बाकी सब लाइट बनेगा। engineering graphics में मैं बता रहा हूँ, engineering graphics में मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी सब लाइट बनेगा। तो यह ए बी है, तो अब हमारा बन चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो है ए बी, ए बी मतलब कि हाफ मिल गया हमें, हाफ जो जहाँ पे परपेंडिकुलर जा रहा होगा हाफ मिल गया। तो हमें क्या करना है, वही बी के परपेंडिकुलर जो 90 डिग्री है वहाँ पे हमें आर्क लगा देना है, उस पर हमें आधे पे आर्क लगा देना है ए बी के हाफ पे, तो हमें सी पॉइंट मिल जाएगा। सी और ए को हमें मैच कर देना है। आपको समझ आ गया सी कैसे लिया, हमने क्या करा, ए बी का हाफ करा। आप स्केल से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ कंपास की बात हो रही है इसलिए मैंने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करा और वहाँ से हमें आधा मिल गया और उस आधे को हमने उतना ही आर्क खोला और आर्क लगा दिया बी के परपेंडिकुलर के ऊपर। और ए सी को अब हमें मिला देना है, ए सी को मिला देना है। अब हमें क्या करना है, ए और सी को मिला देना है। अब हमें ए सी को मिला देना है। अब हमें क्या करना है, ए सी को मिला देना है। ए सी को मिलाने से हमें एक पॉइंट मिलेगा जो कि परपेंडिकुलर को काट रहा होगा। ए सी को मिलाने से हमें एक पॉइंट मिलेगा जो कि जो हमारा ए बी के बाइसेक्टर है उसको काट रहा होगा सी जहाँ पे, वो हमारा एक पॉइंट है, वो हमें मिल गया। अब हमें क्या करना है, उस पॉइंट से हमें क्या करना है कि ए से हमें उस पॉइंट की रेडियस लेनी है, ए से उस पॉइंट तक की रेडियस लेनी है और हमें सर्कल ड्रॉ कर देना है, सेमी सर्कल। अब इस सेमी सर्कल को ड्रॉ करने के बाद हमें क्या करना है, बी, बी से जो है ए बी जितनी रेडियस का सर्कल ड्रॉ कर देना है, सेमी सर्कल बी से ए बी जितनी रेडियस का सेमी सर्कल ड्रॉ कर देना है। इससे जो हमारा जो हमने ए से सर्कल ड्रॉ करा है उसके ऊपर एक कट लगेगा और इसी कट की मदद से हम 72 डिग्री का एंगल बनाएंगे। ये आप चेक कर सकते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। ये मैंने सेमी सर्कल पूरा नहीं करा, आप पूरा कर देना, कोई बात नहीं। तो यहाँ से हमें एक पॉइंट सी मिलेगा जहाँ पे ये दोनों सर्कल काट रहे होंगे एक दूसरे को, ये पॉइंट सी मिलेगा। अब हमें इसके इन दोनों पॉइंट्स को मिला देना है और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। ए भी जितनी है उतनी लंबी तक हमें ले जाना है और वहाँ पे मार्क लगा देना है। तो ये हमारा डी बन जाएगा और यही एंगल है 72 डिग्री का। मतलब कि यहाँ पे जो हमारा बी ए डी है, जो हमारा बी ए डी है, सॉरी यहाँ पे तो डी हमें मिल, B A E, B A E ये जो 72 डिग्री का है, बी ए ई ये हमारा 72 डिग्री का है, बी ए ई ये हमारा 72 डिग्री का है। और हमें उतनी बी और सॉरी ए और ई की उतनी लेंथ लेनी है जितनी ए बी की है। तो ओके दोस्तों, अब हम इसी तरह 72 का बना लिया। तो अब हमें क्या करना है, 18 डिग्री और 36 डिग्री आपको पता ही हो कैसे बनाते हैं हम इन दोनों का सेवन, जैसे हम ना 60 डिग्री की मदद से हम 30 डिग्री और 15 डिग्री का बनाते हैं, उसी तरह हम सेम 72 डिग्री की मदद से 18 और 36 डिग्री का एंगल बना लेंगे।
तो Vicky Accademy Mathematics में आपका स्वागत है। और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसी वीडियोज़ आते रहेंगे। या जनरल मैथमेटिक्स थी तो आपको पता ही होगा। तो बस engineering graphics की तो हमारी वीडियो आती रहती है, तो engineering graphics वाले बच्चे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो Vicky Accademy Mathematics Classes को चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। ओके दोस्तों, बाय बाय।